Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 18 November 2020। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। देखिए, ये जो सेशंस हैं इनकी PDF आप OnlyIAS के टेलीग्राम चैनल पे अवेल कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम that आप OnlyIAS nothing else Telegram channel पे सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो हमारा पहला आर्टिकल है वो आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर के बारे में है। हाल ही में हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने स्टैचू ऑफ पीस को अनवील किया, उसका अनावरण किया, क्योंकि 150th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की जा रही थी। जो एक जैन आचार्य हैं, जैन सेंट हैं, श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज, उनकी तो उनकी 151st बर्थ एनिवर्सरी पर इस स्टैचू ऑफ पीस को अनवील किया गया। अब आइए बात आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज के बारे में कर लेते हैं। ये एक सेंट रहे थे जो कि 1870 से 1954 के बीच में रहे। ये इनका जीवन क्रम रहा। इन उनका जो जीवन था वो बहुत ही सीधा साधा था। इन्होंने निस्वार्थ भाव से लॉर्ड महावीरा का जो मैसेज था वो लोगों तक कन्वे करने का काम किया, प्रयास किया। उन्होंने लगातार लोगों के वेलफेयर के लिए, एजुकेशन स्प्रेड करने के लिए और सोशल एविल्स को, जो सामाजिक बुराइयां हैं, उन्हें इरेडिकेट करने के लिए लगातार काम किया। इन्होंने कई सारे इंस्पायरिंग लिटरेचर्स भी लिखे हैं, जैसे कि पोएट्री, ऐसे, डिवोशनल हाइम्स, जो ईश्वर की प्रार्थना में गीत गाए जाते हैं, स्तुति वंदन किया जाता है, इन सभी को इनके द्वारा लिखा गया है। उन्होंने काफ़ी एक्टिव सपोर्ट दिया जो हमारा फ्रीडम मूवमेंट चला था उसके दौरान भी, जब 1906 में स्वदेशी एंड बाइकॉट मूवमेंट लॉन्च किया गया था तो बात चली थी कि जो भी फॉरेन क्लोथ्स या फॉरेन आइटम्स हैं हम उनको बाइकॉट करेंगे और फॉरेन स्कूल्स में बच्चे पढ़ने भी नहीं जाएंगे। इन that case कई सारे नेशनल स्कूल्स ओपन किए गए थे जहां पर वो बच्चे जो फॉरेन स्कूल्स में नहीं पढ़ रहे थे वो आके यहाँ नेशनल स्कूल्स में पढ़ सकते थे। उस दौरान आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी ने भी कंट्रीब्यूट किया था और उनकी इंस्पिरेशन से लगभग 50 एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को इस्टेब्लिश किया गया था, जिसमें कॉलेजेस, स्कूल्स, स्टडी सेंटर्स और कई सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस डेवलप किए गए थे जो कई सारे स्टेट्स में फैले हुए थे। तो इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो काफ़ी नोटेड है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो ब्रिक्स समिट के बारे में है। हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट को अटेंड किया, जिसे होस्ट किया गया रशिया के द्वारा वर्चुअली। चूंकि कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन चल रही है तो ज़्यादातर जो कॉन्फ्रेंसेस हैं वो वर्चुअल मैनर में ही हो रहे हैं। जो थीम थी इस बार के ब्रिक्स समिट की, that was global stability, shared security and innovative growth.
ब्रिक्स के बारे में अगर हम बात करें तो ये एक संक्षिप्त शब्द है, एक्रोनिम है, पांच जो बड़ी इमर्जिंग नेशनल इकोनॉमीज हैं उनके नाम के पहले अक्षरों का। Those are Brazil, Russia, India, China और साउथ अफ्रीका। इन पांच देशों का जो पहला वर्ड है, पहला लेटर है, नॉट वर्ड, वो ब्रिक्स बनाता है। ओरिजिनली शुरू में देखिए इसमें चार ही देश थे तो ये ब्रिक हुआ करता था। बाद में 2010 में जब साउथ अफ्रीका की इसमें एंट्री होती है तब इस ब्रिक को एस मिलता है और ये ब्रिक्स बन जाता है। अपार्ट फ्रॉम दैट देखिए इसकी जो चेयरमैनशिप है, मतलब कौन चेयरमैन होगा इस समिट का, ये रोटेट करता है एनुअल बेसिस पे। जो पांच मेंबर्स हैं बारी बारी से वो अपना एक चेयरमैन बनाते हैं। तो जो रोटेशन होता है वो ब्रिक्स के फॉर्मेट में होता है, मतलब पहले ब्राजील का, देन रशिया का, रशिया के बाद देखिए इंडिया का नंबर आता है, मतलब अगले साल जो चेयरमैनशिप होगी वो इंडिया को मिल जाएगी। ब्रिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है बिकॉज इसमें जो पांच देश हैं वो काफ़ी प्रभावशाली मेंबर्स हैं, इन्फ्लुएंशियल मेंबर्स हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या एजेंसीज हैं दुनिया भर की, चाहे जो हों, चाहे वो यूनाइटेड नेशंस हो, जी ट्वेंटी हो, नैम हो, ग्रुप ऑफ सेवेंटी सेवन हो, जी सेवेंटी सेवन हो, इन सभी में इन पांचों देशों का काफ़ी दबदबा रहता है। जो फर्स्ट इंडिपेंडेंट समिट हुई थी वो 2009 में रशिया में हुई थी। वैसे ब्रिक्स जैसा कोई इंस्टीट्यूशन हो सकता है, इसकी बात तो 2001 से ही हो रही थी कि हाँ ये चारों देश चाहें तो आपस में मिलकर कोऑपरेट कर सकते हैं, बट फाइनली 2009 में पहली समिट होती है, उसके बाद जब साउथ अफ्रीका ज्वाइन कर लेता है तो ये ब्रिक ब्रिक्स बन जाता है। ब्रिक को एक इन्फ्लुएंशियल ब्लॉक के रूप में भी जाना जाता है जो कि 3.6 बिलियन लोगों को रिप्रेजेंट करता है, मतलब दुनिया की लगभग आधी पॉपुलेशन, और दुनिया की 16.6 ट्रिलियन की जो कंबाइंड जीडीपी है वो इन पांच देशों में कवर हो जाती है। इन्होंने न्यू डेवलपमेंट बैंक को भी स्टैब्लिश किया जो रीजनल कोऑपरेशन को वेरियस लोन्स वगैरह देके, ग्रांट वगैरह देके कवर करता है। यूजुअली ये लोन्स वगैरह देते हैं कंसेशनल रेट्स पर डेवलपमेंटल कॉज के लिए। इसे 2014 में प्रपोज किया गया था और 2015 से ये इफेक्टिव हो गया था। जो हमारा कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन हैं इसमें, जैसे कि इंडिया जो है वो ब्रिक्स की जो नेक्स्ट ईयर की प्रेसिडेंसी है वो अवेल करेगा और ये तीसरी बार होगा जब इंडिया को प्रेसिडेंसी मिलेगी। अभी तक 13 ब्रिक्स समिट हो चुकी हैं जिसमें नेक्स्ट ईयर की समिट की चेयरमैनशिप इंडिया अवेल करेगा। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो ईस्ट एशिया समिट 2020 के बारे में है। इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर रहे उन्होंने फिफ्टींथ ईस्ट एशिया समिट को रिप्रेजेंट किया। अब ईस्ट एशिया समिट है क्या? देखिए इसके सेंटर में आसियान की कंट्रीज हैं। जो आसियान है उनका बहुत पहले से ये प्लान था कि ईस्ट, ईस्ट एशिया की, मतलब एशिया का जो पूर्वी हिस्सा है वहाँ के कुछ और देशों को एक साथ मिला लें और एक समिट ऑर्गेनाइज करें जिसे हम ईस्ट एशिया समिट का नाम दें। तो ये सेंटर जो प्लान था वो तो आसियान की कंट्रीज का ही था, जिसमें वो बाकी और देशों को जोड़ना चाहते थे। बाद में ये प्लान बना, शुरू में इसमें छह कंट्रीज को जोड़ा गया और बाद में दो और जुड़े, तो अभी ईस्ट एशिया समिट जो होता है वो टोटल 18 देशों का होता है, जिसमें 10 कंट्रीज तो आसियान से ही होती हैं। ये एक प्रकार का बहुत ही प्रीमियम फोरम है, एशिया पैसिफिक रीजन को डील करता है। कई सारे इश्यूज यहाँ पे डील किए जाते हैं जो सिक्योरिटी या डिफेंस से एसोसिएटेड होते हैं। इसे 2005 में स्टैब्लिश किया गया था। यद्यपि ऐसी कोई ग्रुपिंग हो, इसको सबसे पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में जो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर थे महाथिर बिन मोहम्मद, उन्होंने कहा था कि हम आसियान के देशों के साथ कुछ और एशिया के ईस्टर्न रीजन की कंट्रीज को इन्वॉल्व करके समिट वगैरह ऑर्गेनाइज करते हैं, लेकिन ग्राउंड लेवल पे इस समिट को ऑर्गेनाइज करना 2005 के पाँच के बाद से शुरू किया गया। इंडिया इसका फाउंडिंग फाउंडिंग मेंबर रहा ईस्ट एशिया समिट का। मेंबरशिप में देखिए 10 तो आसियान के ही मेंबर हो गए, 2000 Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam और 8 और देश हैं, 2000 Australia, China, Japan, India, New Zealand, Republic of Korea, Russia और यूएसए। रशिया और यूएसए को उन्नीस, सॉरी, 2011 में जोड़ा गया था, उसके पहले तक 16 होते थे, बाद में ये 18 हो गए। आसियान सेंटर फोरम है, जब प्लान बना था तब भी ये बात हुई थी कि लीड तो आसियान ही करेगा, मतलब जो चेयरमैनशिप है वो केवल आसियान के मेंबर्स को मिलेगी, बाकी आठ जो है उनको नहीं मिलेगी। और जब आसियान की समिट्स होती हैं उसके जस्ट बाद इसकी समिट होती है, ईस्ट एशिया समिट, और जो आसियान का चेयरमैन होता है वही उस साल ईस्ट एशिया समिट का भी चेयरमैन बन जाता है। छह फोकस एरिया हैं इसके, environment and energy, education, finance, global health issues and pandemic disease, natural disaster management और आसियान कनेक्टिविटी। उन्हीं मेंबर्स को देखिए यहाँ मैप में शो किया गया है। सिग्निफिकेंस ये है कि ये 54% जो वर्ल्ड पॉपुलेशन है उसे कवर करते हैं और 58% ग्लोबल जीडीपी कवर करते हैं। अब यूएस, चाइना, रसिया सब आ गए तो एक बहुत बड़ा शेयर तो यहीं पर कवर हो ही जाएगा। जो अगला आर्टिकल है वो Kerala fibre optic network project के बारे में है। केरला अभी एम कर रहा है कि जो पुअर फैमिलीज हैं, पब्लिक ऑफिसेस हैं, दिसंबर तक उन्हें फ्री या अफोर्डेबल इंटरनेट प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। प्रोजेक्ट ये है कि जो सिटीजन का राइट है इंटरनेट एक्सेस का उसे फुलफिल किया जाए। जो बीपीएल फैमिलीज हैं केरला में 20 लाख लगभग बीपीएल फैमिलीज हैं, उन्हें अफोर्डेबल रेट पर जो इंटरनेट है वो प्रोवाइड करवाया जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट जो पब्लिक ऑफिसेस हैं उनमें भी जो फ्री इंटरनेट है उसे अवेलेबल करवाया जाएगा। ये कोलैबोरेटिव इनिशिएटिव है। जो स्टेट की पावर यूटिलिटी है केरला स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड और जो स्टेट का आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड है, ये दोनों लोग मिलकर इस प्रोजेक्ट को रन कर रहे हैं। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स जो हैं, केबल टेलीविजन ऑपरेटर्स हैं, उन्हें भी इनवाइट किया गया है कि आप भी अगर चाहें तो आके यहाँ पे जोड़ के अपनी सर्विसेज दे सकते हैं।
जो 20 लाख बीपीएल फैमिलीज हैं उनके अलावा 30,000 गवर्नमेंट ऑफिसेस एंड स्कूल्स में भी हाई स्पीड नेटवर्क प्रोवाइड करवाया जाएगा। प्रोजेक्ट एक माइलस्टोन होगा। केरला काफ़ी अच्छा काम कर रहा है जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स हैं उनको फुलफिल करने में। जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज हैं उनकी तर्ज पर वो जो पैरामीटर्स हैं उनको फुलफिल करने का प्रयास करता है। स्पेशली हेल्थ में उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो पार्लियामेंट्री सेशन के बारे में है। विंटर सेशन पार्लियामेंट का अभी नवंबर में लास्ट वीक में स्टार्ट होने वाला था, बट लग नहीं रहा है कि स्टार्ट हो पाएगा बिकॉज कोविड नाइन्टीन के केसेस हाल में दिल्ली में काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगे हैं। पार्लियामेंट्री सेशन के बारे में बात कर लेते हैं। प्रेसिडेंट जो इंडिया के होते हैं वो एम्पावर्ड होते हैं कि वो जो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस हैं समय समय पर उनके सेशन को समन कर सकते हैं। समन करने का मतलब होता है आदेश देना, ठीक है। जो मैक्सिमम गैप है बाई कॉन्स्टिट्यूशन दो सेशंस के बीच में वो छः महीने से ज़्यादा का नहीं हो सकता। मतलब साल में कम से कम दो सेशंस तो होने ही चाहिए, यद्यपि इंडिया में तीन सेशंस होते हैं। जो फर्स्ट सिटिंग होती है हाउस की, उसके बाद जो प्रोरोगेशन होता है, जिसके बाद सेशन को फॉर्मली एंड कर दिया जाता है, उसके बीच जो भी सेशंस होते हैं, जो भी मीटिंग्स वगैरह होती हैं, उन्हें कंबाइंडली सेशन कहा जाता है, पार्लियामेंट्री सेशन कहा जाता है। तीन सेशन जो होते हैं, पहला है बजट सेशन, फरवरी से मई के बीच में होता है, दूसरा मानसून सेशन जुलाई से सितंबर के बीच में, और तीसरा विंटर सेशन नवंबर से दिसंबर के बीच में, बट ये डिले हो रहा है। देखिए जो पीरियड होता है प्रोरोगेशन और उसके बाद जो नया सेशन लगता है उसके बीच में, उसे रेसेस कहा जाता है, अवकाश कहा जाता है। मतलब एक सेशन जो यहाँ पे खत्म हुआ तो वहाँ पर प्रोरोगेशन के माध्यम से इसे खत्म किया जाता है और फिर नया सेशन यहाँ पर शुरू होता है, तो ये पूरा बीच का पीरियड जो है वो रेसेस कहा जाएगा, अवकाश कहा जाएगा। सेशन के टर्मिनेशन के बारे में कुछ मैकेनिज्म्स अपनाए जाते हैं, जैसे कि adjournment, adjournment sine die, prorogation और रिजोल्यूशन। इन सभी माध्यमों से जो सेशन है उसे एंड किया जा सकता है। एडजर्नमेंट और एडजर्नमेंट साइन डाई में डिफरेंस ये होता है कि देखिए एडजर्नमेंट जो होता है वो एक पार्टिकुलर सिटिंग को एंड करता है, मतलब जो आज की सिटिंग है वो समाप्त हो जाएगी। अगर सिटिंग कब तक के लिए एंड हुआ है ये बता दिया जाए तो उसे एडजर्नमेंट कहते हैं, लेकिन सिटिंग को अनलिमिटेड समय के लिए अगर एंड कर दिया जाए तो उसे एडजर्नमेंट साइन डाई कहा जाता है, मतलब कब दोबारा सिटिंग बैठेगी ये पता नहीं है। प्रोरोगेशन के माध्यम से पूरा सेशन ही खत्म कर दिया जाता है, मतलब ये डिफरेंस आएगा, एडजर्नमेंट में सिटिंग खत्म होती है जबकि प्रोरोगेशन में पूरा सेशन खत्म हो जाता है। रिजोल्यूशन की बात करें तो फिर तो वो हाउस का जो लाइफ है उसे ही टर्मिनेट कर देता है, लेकिन चूंकि जो राज्यसभा है वो परमानेंट हाउस है तो वो डिसोल्यूशन में नहीं आता। डिसोल्यूशन केवल लोकसभा का हो सकता है। इसका मतलब यह है कि वापस से चुनाव होंगे क्योंकि फिर लोकसभा भंग हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। प्रोरोगेशन जब होता है तो प्रेसिडेंट इसके लिए एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकालते हैं कि भाई अब हम सेशन प्रोरोग कर रहे हैं, अब इसे खत्म करो। ये यूजुअली तब किया जाता है जब सेशन कंप्लीट हो जाए। उसके बाद प्रिसाइडिंग ऑफिसर को जब नोटिफिकेशन मिल जाती है प्रोरोगेशन की तो फिर वो एडजर्नमेंट साइन डाई डिक्लेयर कर देते हैं, मतलब अब सिटिंग खत्म, दोबारा कब रिज्यूम होगी ये नहीं बताएंगे। प्रेसिडेंट यद्यपि सेशन के बीच में भी प्रोरोग कर सकते हैं, यूजुअली वो कंप्लीट होने के बाद करते हैं बट बीच में भी कर सकते हैं। डिसोल्यूशन केवल लोकसभा का होता है, राज्यसभा परमानेंट हाउस है तो नहीं हो सकता। ये हाउस की लाइफ को एंड कर देता है, मतलब फिर से इलेक्शन होंगे। प्रेसिडेंट एम्पावर्ड हैं कि वो लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं।
जो हमारा अगला आर्टिकल है that is related to United Nations peace keeping. India और यूएस अभी प्लान बना रहे हैं कि वो एक ट्रेनिंग अंडरटेक करेंगे मिलिट्री पर्सनल्स की साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के लिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो अफ्रीकन कंट्रीज के लिए कर रहे हैं। मैं आपको बता दूँ कि इंडिया यूनाइटेड नेशंस की पीस कीपिंग फोर्स में कंट्रीब्यूट करता है और अभी वो fifth largest number of contributor है। फर्स्ट पे अभी बांग्लादेश है। यूनाइटेड यूएसए जो है वो कंट्रीब्यूट, सोल्जर्स कंट्रीब्यूट नहीं करता, वो पैसे फंड करता है, बहुत ज़्यादा फंड करता है, बट सोल्जर्स नहीं भेजता। लेकिन उसने अभी 2015 में प्लान किया था कि वो इंडिया के साथ कोऑपरेट करके अफ्रीकन कंट्रीज को थोड़ा ट्रेन करेगा वहां पर जो पीस का एटमॉस्फेयर है उसे मेंटेन करने के लिए। तो अफ्रीकन कंट्रीज में जो कोलैबोरेट कर रहा है इंडिया के साथ पीस कीपिंग फोर्सेस के लिए, वही कोलैबोरेशन अब वो एशियन कंट्रीज में भी करना चाहते हैं, बिकॉज चाइना बहुत बड़ी संख्या में पीस कीपिंग फोर्सेस में कंट्रीब्यूट कर रहा है। यूएन पीस कीपर्स का काम ये होता है कि वो सिक्योरिटी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी प्रोवाइड करवाएं। अगर किसी जगह पे विवाद चल रहा है दो देशों के बीच में, तो वहां पर पीस कीपिंग फोर्सेस जाती हैं और दोनों देशों के बीच में सहमति बिल्ड करती हैं, कुछ समय तक रहती हैं ताकि विवाद वापस से बढ़ने ना पाए। ये ज्वाइंट एफर्ट होता है डिपार्टमेंट ऑफ पीस ऑपरेशंस का और डिपार्टमेंट ऑफ ऑपरेशनल सपोर्ट का, जो कि यूनाइटेड नेशंस के तहत आते हैं। इनका तीन बेसिक प्रिंसिपल है, मतलब पीस कीपिंग फोर्सेस तभी जाती हैं जब पार्टीज की कंसेंट मिले, इंपार्शियल रहते हैं, मतलब ये किसी को फेवर नहीं करते और फोर्स का इस्तेमाल नहीं करते, एक्सेप्ट कि वो सेल्फ डिफेंस में ना कर रहे हो, कोई उनके ऊपर हमला कर देगा तब तो करेंगे ना। और अगर जो मैंडेट बना है जिसके बेसिस पे पीस मेंटेन हुई है, अगर उसे खतरा पहुंचता है तब भी ये फोर्स का इस्तेमाल करते हैं। सिक्योरिटी काउंसिल का इसमें बड़ा रोल है, क्योंकि सिक्योरिटी काउंसिल का जो चार्टर है उसके चैप्टर सेवन के मुताबिक वही इंपावर कर सकते हैं पीस कीपिंग फोर्सेस को, तो उन्हें ऑथराइज करने का काम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का ही होता है। फंडिंग सभी मेंबर स्टेट करते हैं, 27% जो फंडिंग है वो तो यूएसए ही किया करता है। इसमें यूएन चार्टर के मुताबिक हर मेंबर स्टेट लीगली ऑब्लाइज्ड है कि वो पीस कीपिंग के लिए कंट्रीब्यूट करे। कंपोजिशन देखिए ये है कि इन्हें पीस कीपर्स को ब्लू बैरेट्स या फिर ब्लू हेलमेट्स भी कहा जाता है, क्योंकि वो नीले रंग की टोपी या हेलमेट पहना करते हैं। सोल्जर्स, पुलिस ऑफिसर्स और सिविलियन पर्सनल्स भी होते हैं, जैसे डॉक्टर, इंजीनियर्स, ये लोग भी साथ में जाते हैं। यहाँ पर देखिए मेंबर स्टेट्स वॉलंटरी बेसिस पे खुद की मर्जी से कंट्रीब्यूट करते हैं सोल्जर्स को। जो इंटरनेशनल सिविल सर्वेंट्स होते हैं उन्हें डिप्लॉय किया जाता है यूएन सेक्रेटेरिएट के माध्यम से। इंडिया यूएन पीस कीपिंग में काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है, अभी फिफ्थ लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है, पाँच हज़ार चार सौ चौबीस, five thousand four twenty four personnels उसने कंट्रीब्यूट किए हैं, जो आठ कंट्रीज में डिप्लॉयड हैं। जो रेगुलर बजट है उसमें 0.83% और 0.16% वो पीस कीपिंग बजट में कंट्रीब्यूट करता है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो एडिशनल जजेस के बारे में है हाई कोर्ट के। हाल ही में प्रेसिडेंट ने 28 एडिशनल जजेस को इलाहाबाद हाई कोर्ट में अपॉइंट किया है। एडिशनल नाम से ही स्पष्ट है, मतलब ये एक्स्ट्रा है। प्रेसिडेंट एडिशनल जजेस को अपॉइंट कर सकते हैं आर्टिकल 217 क्लॉज 1 के तहत। ऐसा तब किया जाता है जब या तो काम अचानक से बहुत ज़्यादा बढ़ गया हो या काम बहुत ज़्यादा पेंडिंग हो, लेकिन ऐसे जजेस दो साल से अधिक समय के लिए अपॉइंट नहीं किए जा सकते। यहाँ पर प्रेसिडेंट नियम के हिसाब से जो व्यक्ति क्वालिफाइड है उन्हें एडिशनल जजेस के रूप में अपॉइंट कर सकते हैं। और अपार्ट फ्रॉम that acting जजेस को भी अपॉइंट किया जा सकता है। एक्टिंग जजेस का मतलब बिल्कुल स्पष्ट है कि वो किसी की जगह पे एक्ट कर रहे हैं। अगर कोई ऐसा जज है हाई कोर्ट का, चीफ जस्टिस की जगह पे अपॉइंट नहीं किया जा सकता। अगर चीफ जस्टिस अपना पद छोड़ देता है तो फिर किसी एक जज को उसका काम दे दिया जाता है। ऐसी स्थिति में इस जज की जगह तो खाली हो जाएगी, तो वहां पर किसी एक्टिंग जज को अपॉइंट किया जा सकता है। अगर कोई व्यक्ति या कोई जज अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर पा रहा है या उसे चीफ जस्टिस का काम सौंप दिया गया है तो उसकी जगह पे एक एक्टिंग जज आ जाता है। वो जो एक्टिंग जज होते हैं वो तब तक अपने पद पे रहते हैं जब तक वो जज जिसकी जगह पे वो काम कर रहे हैं वो अपना ऑफिस रिज्यूम ना कर ले। चाहे वो एडिशनल जज हो या फिर एक्टिंग जज हो, वो बासठ साल से अधिक उम्र पूरा कर लेने के बाद अपने पद पे नहीं रह सकते, because that is the ending age या रिटायरमेंट एज होती है हाई कोर्ट के जजेस की। यहां पर देखिए कुछ स्टेटमेंट है, मैं चाहता हूं कि इसका जवाब आप दें, क्योंकि आपने पूरा सेशन कवर कर लिया है, आप पीछे मत जाइएगा, देखिए कि आप पूरा सेशन कवर करने के बाद कितना ज्यादा रिकॉल कर पा रहे हैं। तो ये जो पांच स्टेटमेंट हैं, BRICS summit, East Asia summit 2020, prorogation, United Nations peace keeping और एडिशनल जजेस ऑफ हाई कोर्ट के बारे में, इसका पॉज करके जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिए। इस सेशन में हम यहीं पर रुकेंगे। Thank you very much.